My dear students of class 12, dixit classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। political science का chapter 1 का suggestion ये वीडियो बना चुके हैं, आप लोग देख भी चुके हैं। आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है मेरा कि आप लोग जब वीडियो को देखते हैं, ऑब्वियसली आपको अच्छा लगता है तभी आप देखते हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें तो अच्छा रहेगा, अधिक से अधिक लोगों तक इम्पोर्टेंट पहुंच जाएगा। और आज हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि chapter 5 से कौन सा क्वेश्चन आने वाला है आपके लिए, दैट मीन 2024। लेकिन उसके पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि इस चैप्टर से माने 15 से लेकर 23 तक कौन कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है, ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए 15 से पहला क्वेश्चन जो आया था, explain the main feature of liberalism. 16 से भी एक ही क्वेश्चन आया था, describe the theory of historical materialism of Karl Marx. 17 से एक क्वेश्चन आया था, what is liberalism, discuss the features of liberalism, 3 + 5। उसके बाद 18 से एक क्वेश्चन आया था, discuss the Marxian theory of state. 19 से भी एक ही क्वेश्चन आया था, analyse the Gandhi's ideas about satyagraha. 20 से जो क्वेश्चन आया था वो है what is liberalism, discuss the basic features of liberalism, 3 + 5। उसके बाद 22 से दो क्वेश्चन आए थे, पहला था discuss the Marxian theory of state और दूसरा था write a note on Gandhi's ideas about satyagraha. और 23 से जो क्वेश्चन आया था वो जानना ज़्यादा ज़रूरी है क्यों, क्योंकि वहाँ से हम लोग बाइफर्केट करते हैं कि भाई ये नहीं आएगा। वो क्वेश्चन था what is liberalism, discuss the basic feature of liberalism. अब देखिए मार्क्स भी वही है, 3 + 5 ही है, जो 20 में आया है ये 3 + 5 रहा, यहाँ भी वही मार्क्स। अब उसके बाद हम लोग ये जानेंगे कि इस चैप्टर से 2024 में आपके लिए क्या है। देखिए हमने 3 क्वेश्चन दे रखा है, लेकिन पहला क्वेश्चन जो है उस पर आप ज़्यादा फोकस होंगे, discuss the Marxian theory of state. और जो सेकंड इंपॉर्टेंट मेरा है वो है write a note on Gandhi ideas about satyagraha. हो सकता है यही दोनों आए या इसमें से कोई एक आए। उसके बाद जो थर्ड नंबर है ये आप अपने ऑप्शन में रखिएगा, क्या पता अगर ये दोनों नहीं आए तो फिर ये क्वेश्चन पढ़ के जाऊंगे आप। Describe the theory of historical materialism of Karl Marx. ये 3 क्वेश्चन है मेरा suggestion. आप लोग वीडियो को एंजॉय कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो शेयर करने की आप लोग प्रयास करें कि अधिक से अधिक लोगों तक इम्पोर्टेंट पहुंच जाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो अगला suggestion लेकर।